आज अपना लैपटॉप देख रहे थे कुछ वीडियोस बनाने के लिए, तो देखा कि एक ये वीडियो मेरे फोल्डर में पड़ी हुई है जो कि काफ़ी पुरानी है, जब हम लहसुन प्याज खाया करते थे और आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाए थे, तो आज वही शेयर करने के लिए जा रहे हैं। बिल्कुल ठेले वाली जो मिलता है ना ब्रेड पकौड़ा, बिल्कुल वो रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा बना था, तो पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। Hello foodies, welcome to Rasoi ka swaad। कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने थोड़े से आलू लिए हैं, ये उबले हुए आलू हैं, इनको हम मैश करके रख लेंगे। आलू उबालते टाइम ध्यान रखिएगा कि बहुत ज़्यादा पानी में बहुत देर तक आपके उबले हुए आलू ना रह जाएं। जैसे ही उसका प्रेशर निकले तुरंत निकाल करके उसको ठंडा कर लीजिएगा और फिर मैश करके, छील करके मैश करके रख देंगे। एक पैन में हमने थोड़ा सा oil डाला था, उसमें एक प्याज हमने चॉप करके डाल दी थी। जब तक वो प्याज हमारी ब्राउन हो रही है तब तक हम बेसन का बैटर बना लेते हैं। तो 1.5 कप बेसन लिया है, उसमें स्वाद के हिसाब से नमक डाल दीजिए, अदरक, हरा मिर्च, लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे, थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल देंगे। इस बैटर में हम और कुछ भी नहीं डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसका बिल्कुल लम्प फ्री बैटर बना लेंगे। बैटर बनाते टाइम ध्यान रखिएगा कि पानी एक साथ नहीं डालिएगा, नहीं तो आपके बेसन में लम्स आ जाएंगे। और दूसरा ये कि जब आप बेसन लें तो बेसन को छान करके लीजिएगा, इससे भी लम्स कम पड़ते हैं। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि पानी जो है वो कम ही डालिएगा, मतलब कि ये जो बैटर है बहुत फ्लोइंग वाला नहीं बनाइएगा। देखिए चम्मच पे हमारे कितनी अच्छी सी कोटिंग आ रही है, इसी तरीके का आपका बैटर होना चाहिए। बहुत फ्लोइंग हो गया तो आपके जो ब्रेड है उसके ऊपर अच्छे से लगेगा नहीं। प्याज हमारी इतनी देर में अच्छी तरीके से ब्राउन हो गई है। अब हमने इसमें 1 चम्मच अदरक, हरा मिर्चा, लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। बेसिक से मसाले डालेंगे, हल्दी डाल देंगे, 1 बड़ा चम्मच धनिया पाउडर का डाल देंगे, 1 चम्मच हमने इसमें आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च भी डाली है और आधा चम्मच लाल मिर्च भी डाली है। 1 चम्मच हमने इसमें pav bhaji का मसाला डाल दिया है। रेगुलर गरम मसाले की जगह हमने इसमें pav bhaji का मसाला डाला है। डाल करके देखिएगा बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। स्वाद के हिसाब से नमक डाल देंगे और इसमें हमने डाल दिया है 1 चम्मच चीनी, ये ज़रूर डालिएगा, इससे आपका जितने भी मसाले हैं ना सारी चीज़ें बिल्कुल बैलेंस हो जाएंगी। 1 चम्मच amchur powder डाल दीजिएगा और खूब ढेर सारी धनिया की पत्ती डाल देंगे। और ये जो मसाला हमने बनाया है इसको हम आलू में डाल देंगे और आलू में अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो ये बहुत ही चटपटी और बहुत ही अच्छी सी हमारी Stuffing बन करके तैयार हो गई है। अब हम ब्रेड ले लेंगे। तो ये मेरी होममेड ब्रेड है, अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। प्योर गेहूं के आटे की बनी हुई ये ब्रेड है और घर की बनी हुई ब्रेड आप देख सकते हैं कितनी अच्छी ये ब्रेड हमारी बनी हुई है। बिल्कुल परफेक्ट ब्रेड की रेसिपी है। अगर आपको चाहिए तो मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगी। अब हमने एक साइड ब्रेड में इसमें मतलब दो ब्रेड लगा करके सैंडविच बनानी है, तो एक साइड हम जो है टोमेटो सॉस लगा देंगे और दूसरी साइड हम इसमें जो सैंडविच वाली चटनी होती है वो लगा देंगे। ये भी दोनों ही चीज़ें मेरी होममेड हैं और इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। जब तक हम ये चटनी लगाते हैं तब तक आप ये बताइए कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है कि नहीं। अगर नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए, जिससे कि आपको भी इतनी इंटरेस्टिंग और अच्छी रेसिपीज़ तुरंत देखने को मिले। और बेल आइकन दबा दीजिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा। यहाँ आप लोगों को एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि अभी इधर रिसेंटली मैंने कई कमेंट्स पढ़े हैं जिसमें कि कई लोगों ने मेरे से ये बोला है कि आप बोलती बहुत ज़्यादा हैं। तो फ्रेंड्स, मैं बोलती इसलिए ज़्यादा हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि हम जो भी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं ना, वो इतनी डिटेल में आप लोगों को समझा दें कि कोई भी चीज़ आप लोगों से मिस ना हो और जब आप बनाने जाएँ तो आपकी भी उतनी ही परफेक्ट बने। ऐसा ना हो कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, कई बार ऐसी होती है कि हमसे मिस हो जाती है और जब आप बनाने जाते हैं तो आपसे भी मिस हो जाएगी और फिर उतनी परफेक्ट बनेगी नहीं, फिर आप हमारे पास शिकायत करेंगे कि आपने तो बोला था कि ये बहुत अच्छी बनी थी लेकिन ये अच्छी नहीं बनी। तो इसीलिए थोड़ा सा ज़्यादा बोलते हैं, उसके लिए सॉरी। अब हमने इसको अच्छी तरीके से Stuffing लगा ली है, सैंडविच की तरीके से पैक कर दिया है और उसके बाद इसको हम बेसन में अच्छी तरीके से लपेट लेंगे दोनों साइड से। oil हमारा अच्छा गर्म होना चाहिए, धुएँ वाला नहीं होना चाहिए लेकिन अच्छा गर्म होना चाहिए। इसके बाद जब आप पकौड़े डाल दें तो इसकी फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा, बिल्कुल लो फ्लेम पे नहीं करिएगा वरना ये बहुत ज़्यादा oil आ जाएगा इसके अंदर। मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से दोनों तरफ से सुनहरा होने तक हम इसको तल लेंगे। हमने इसको पूरे बड़े-बड़े पीसेस में कर दिया है, आप इसको चाहें तो पहले से ही काट करके इसको कर सकते हैं। हमने इसको तलने के बाद काटा है क्योंकि उससे ना बहुत ही अच्छा सा जो है मतलब जो बीच में वो जो पार्टीशन दिखता है ना वो बहुत अच्छा लगता है। आप जब भी उसका प्रेजेंटेशन करने के लिए जाएं तो वो काट, जब आप काटोगे ना और उसकी जो लेयर्स दिखेंगी वो आलू का yellow and green and red, तो वो बहुत सुंदर लगता है। तो इसीलिए हमने इस तरीके से किया है। आप चाहें तो पहले से भी कट करके इसको इस तरीके से बना के छान सकते हैं। तो लीजिए हमारे पकौड़े बन करके तैयार हो गए हैं। अब इसकी प्रेजेंटेशन कर लेते हैं। तो बीच में से कट कर लेते हैं और इसको किसी भी चटनी या सॉस के साथ आप सर्व करिए। बिल्कुल street style वाला हम लोगों ने बनाया है, जिस तरीके से जो ठेले वगैरह पे street style मिलते हैं बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने में और खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो वही चीज़ हाइजीनिक रूप में आप घर पे अपने बनाइए, लोगों को खिलाइए और ख़ुद भी खाइए। तो फ्रेंड्स, होप करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.